नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की video शुरू करते हैं। आज की पहली update Akash 1S system की तरफ से, जो कि आकाश एयर defence सिस्टम का एक नया वेरिएंट है। इसे अभी भारत खुद इस्तेमाल करने के साथ साथ एक्सपोर्ट भी करने की कोशिश कर रहा है और पहले से ही भारत को आकाश 1S system को एक्सपोर्ट करने का मौका भी मिल चुका है, जिसमें अर्मेनिया की तरफ से इसके लिए ऑर्डर को प्लेस किया जा चुका है। इसके बाद हम इसको South East Asian country, Middle East country और अफ्रीकन कंट्रीज के साथ साथ लैटिन अमेरिकन कंट्रीज को भी एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी बीच अभी ये पता चला है कि भारत की तरफ से अभी आकाश 1S system को Vietnam को ऑफर किया जा रहा है। पहले भी Vietnam के साथ आकाश एयर defence सिस्टम को लेकर बातचीत किया जा चुका था, लेकिन अभी जब हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी उनके वियतनामीज काउंटर पार्ट फाम मिन चिन के साथ मिले थे, तो बाकी कई मुद्दों के साथ साथ आकाश 1S system को भी Vietnam को एक्सपोर्ट करने का प्रपोजल दिया गया है। इस बार भारत की तरफ से Vietnam को आकाश 1S system को टीओडी के साथ साथ लोकल मैन्युफैक्चरिंग का भी ऑप्शन दिया जा रहा है, जिसमें Vietnam में ही आकाश 1S system को टीओडी के साथ मैन्युफैक्चर किया जा सकता है। अगर Vietnam में भी इस प्रपोजल में सहमत होता है तो ये भारत और Vietnam दोनों के लिए बहुत ही बड़ी डील हो सकती है, क्योंकि पहले भले ही अर्मेनिया की तरफ से आकाश एयर defence सिस्टम को ऑर्डर किया गया होगा, लेकिन उनको इसकी टीओटी और लोकल मैन्युफैक्चरिंग को ऑफर नहीं किया गया था। तो अभी अगर Vietnam Akash 1S system को खरीदता है तो वो आगे चल के आकाश एयर defence सिस्टम की टेक्नोलॉजी को हासिल करने वाले पहले कंट्री हो सकते हैं। अगला update Asmi machine pistol को लेके, जिसको हमारा देसी ऊजी भी कहा जाता है। इसे drdo और indian आर्मी के एक ऑफिसर कर्नल प्रसाद बंसूद ने मिलकर बनाया था और अभी तक इसकी कई टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। रिसेंटली इसकी टेस्टिंग के बाद इसको मास प्रोड्यूस करने का भी फैसला किया गया था और अभी दो कंपनी एसएफ कानपुर और लोकेश मशीन को इनको मास प्रोड्यूस करने का लाइसेंस दिया जा चुका है। अस्मी को indian आर्मी और indian नेवी दोनों की तरफ से ही टेस्टिंग के बाद क्लियर किया गया था और अभी इनिशियली एनएसजी की तरफ से 10 Asmi pistol के लिए ऑर्डर को प्लेस किया गया था, जिनको टेस्ट करने के बाद फ्यूचर में इसकी ज़्यादा ऑर्डर करने के बारे में सोचा जा सकता है। इसके बाद Assam Rifles की तरफ से भी अभी टेस्टिंग के लिए लगभग 10 Asmi pistol के लिए ऑर्डर को प्लेस किया गया और वो अभी इसको टेस्ट करना चाहते हैं। इसके अलावा अभी indian आर्मी की तरफ से भी Asmi pistol को अपनी सर्विस में शामिल करने का फैसला किया जा रहा है और अभी indian आर्मी की नॉर्दर्न कमांड की तरफ से लगभग 550 Asmi pistol के लिए ऑर्डर को प्लेस किया गया है। drdo का कहना है कि अस्मी एक वर्ल्ड स्टैंडर्ड का मशीन पिस्टल और सब मशीन गन की तरह काम कर सकता है, जिसे मल्टीपल रोल में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। खास करके वीवीआईपी सिक्योरिटी में डिप्लॉयड जवानों के लिए और क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट के लिए इसको बहुत ही सुटेबल कहा जा सकता है और इसी वजह से आगे चल के इसको मास में indian आर्मी में इंडक्ट करने की उम्मीद किया जा रहा है।
अगला update indian आर्मी की तरफ से, और अभी हम indian आर्मी की टोड आर्टिलरी गन के बारे में बात करने वाले हैं। जब से indian आर्मी की तरफ से बड़ी मात्रा में टोड आर्टिलरी गन्स को अपनी सर्विस में शामिल करने का फैसला किया गया है, तब से इस टेंडर में पार्टिसिपेट करने वाले कंटेंडर्स की मात्रा धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। अभी तक इसमें भारत फौज की तरफ से मल्टीपल गन्स को ऑफर करने की बात की गई थी, जिसमें भारत फौज की भारत 52 से लेके एटीजीएस को बेस करके जो अल्ट्रालाइट हाउजर को बनाया गया था वो भी शामिल था। अब जैसे कि इसमें आर्मी की तरफ से 15 टन की वेट कैप को रखा गया, तो उस वजह से इसमें एटीजीएस डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। इसके अलावा भी एलएनटी की तरफ से नेक्स्टर सिस्टम के साथ टाई अप करके ट्राजन गन को भी इसमें ऑफर किया जा रहा है और Adani defence Israel aerospace industry के साथ टाई अप करके इसमें एटमोस गन को ऑफर कर रही है। इसके बाद अब ये पता चला कि इसमें advance weapon and equipment India limited की तरफ से भी पार्टिसिपेट करने की उम्मीद किया जा रहा है और इसमें advance weapons and equipment India limited की तरफ से धनुष आर्टिलरी गन को बेस करके इसके एक 155 mm और 52 कैलिबर वेरिएंट को ऑफर किया जाने वाला है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि advance weapons and equipment India limited की प्रोडक्शन रेट काफ़ी स्लो है और 2018 में ऑर्डर किए गए 114 धनुष गन में से अभी तक बस 36 गन को आर्मी को डिलीवर किया गया। तो इसी वजह से advance weapons and equipment India limited की तरफ से अभी इस टेंडर में पार्टिसिपेट करने से पहले ही प्राइवेट सेक्टर कंपनी के साथ टाई अप करने का फैसला किया जा रहा है, ताकि वो जल्दी से ही धनुष गन को मैन्युफैक्चर कर पाएंगे। अभी तक ये क्लियर नहीं हुआ कि वो किसके साथ या किस प्राइवेट सेक्टर कंपनी के साथ मिलकर धनुष गन की 155 mm और 52 कैलिबर स्टैंडर्ड की वेरिएंट को मैन्युफैक्चर करेंगे, आर्मी को ऑफर करेंगे। लेकिन इसमें टाटा और एल एन टी दोनों का नाम सबसे पहले लिया जा रहा है। अगला update टैंक्स को लेके। पिछले 2-3 सालों से चले अलग-अलग लड़ाइयों में हमने देखा है कि टैंक्स और आर्मर्ड व्हीकल को काफ़ी बड़ी मात्रा में इस्तेमाल किया जा रहा है और साथ ही इनको काफ़ी हद तक डिस्ट्रॉय भी किया जा रहा है। इसी वजह से अभी टैंक्स और आर्मर्ड व्हीकल की वॉरफेयर में धीरे-धीरे हमको कई चेंज देखने को मिल रहे हैं। अब टैंक या किसी भी आर्मर्ड व्हीकल की बात करें तो इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम विजिबिलिटी होता है और इसके अंदर मौजूद क्रू को एक बहुत ही कम फील्ड ऑफ व्यू मिलता है, जिस वजह से उनकी सिचुएशनल अवेयरनेस बहुत ही लिमिटेड हो जाता है और अर्बन कंडीशन में दुश्मन इसका फायदा उठा सकता है और आसानी से छुपकर करीब आकर वहां पर टैंक के ऊपर एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से या फिर रॉकेट से हमला कर सकते हैं, जिस वजह से अभी लगभग सभी मॉडर्न टैंक्स और कॉम्बैट व्हीकल में See-Through Armor सिस्टम का इस्तेमाल करने का फैसला किया जा रहा है, जिसमें अंदर बैठे क्रू मेंबर को पूरे 360 डिग्री का व्यू मिल सकता है और इसके लिए कुछ स्पेशल सेंसर्स को टैंक्स के ऊपर इंस्टॉल करना पड़ता है। अभी indian आर्मी की लगभग सभी टैंक्स में इन सिस्टम को आगे चल के इंटीग्रेट करने का फैसला किया जा रहा है और हमारी भारत की एक company big bang boom solution की तरफ से इन सिस्टम को डेवलप किया गया, जिसे टैंक या किसी भी एग्जिस्टिंग आर्मर्ड व्हीकल में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी एक अच्छी खबर ये कि अब इन सिस्टम को सिर्फ indian टैंक्स में ही नहीं बल्कि आगे चल के इनको एक्सपोर्ट करने का मौका भी मिल रहा है, क्योंकि बिग बैंग बूम सोल्यूशन को अब यूके बेस्ड कंपनी की तरफ से See-Through Armor सिस्टम को सप्लाई करने का ऑर्डर दिया जा रहा है। हम अभी बिग बैंग बूम सोल्यूशन की तरफ से डेवलप किए गए सिस्टम या See-Through Armor सिस्टम की डिटेल में तो नहीं जा रहे, क्योंकि इसके बारे में लोग पहले भी कई बार डिस्कशन कर चुके हैं। लेकिन मुद्दा ये कि पहले जो देश भारत को नीचे नज़र से देखते थे या indian defence इक्विपमेंट को लो स्टैंडर्ड बताते थे, वो भी भारत से ही सबसे ज़्यादा मात्रा में एमुनेशन और defence इक्विपमेंट को खरीदने लगे हैं। लेकिन यहाँ पर इसका एक और डाउन साइड ये भी हो सकता है, और वो ये है कि अब ये जितने भी सिस्टम किसी भी यूरोपियन कंट्री की तरफ से भारत से एक्वायर किया जा रहा है, ये कहीं ना कहीं यूक्रेन को भेजा जा सकता है, जो कि बाद में रशिया के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली। तो उस नज़रिए से देखा जाए तो भारत के लिए चिंता की बात भी होने वाली है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।